A very warm good evening. Welcome and namaskar to everyone present here. एक छोटी सी कहानी सुनाऊंगा मैं। एक बार एक गांव में एक बूढ़ा अपने पोते के साथ रहता था। बूढ़ा रोज सुबह जल्दी उठकर भगवत गीता पढ़ने के लिए मेज पर बैठ जाता था। उनका पोता दादाजी का प्रशंसा प्रशंसक था, अपने दादाजी जैसा बनना चाहता था, इसलिए पोता दादाजी की तरह सब कुछ करने की कोशिश करता था। एक दिन पोता अपने दादाजी के पास गया और कहा, दादाजी मैं आपकी तरह रोज मेज पर बैठकर भगवत गीता पढ़ता हूँ, लेकिन मैं इसे ज़्यादातर समझ नहीं पाता हूँ, और जो कुछ भी मैं समझ पाता हूँ किताबें बंद करने के साथ साथ मैं उसे भूल जाता हूँ। अगर मैं जो पढ़ता हूँ उसे भूल जाता हूँ तो भगवत गीता पढ़ने से मुझे क्या लाभ होता है? तब दादाजी एक कोयले की टोकरी पड़ी हुई थी कमरे में, उन्होंने पोते की तरफ देखा और उसे कोयले की टोकरी देते हुए कहा, नदी पर जाओ और मेरे लिए एक टोकरा पानी का ले आओ। दादाजी ने जैसा कहा लड़के ने वैसा ही किया, लेकिन जैसे ही वह घर पहुंचा टोकरी का सारा पानी निकल गया था। दादाजी ने मुस्कुराते हुए कहा, वापस पानी लेने के लिए नदी में जाओ और फिर से कोशिश करो, लेकिन इस बार थोड़ा तेज चलने की कोशिश करना। लड़का मान गया और इस बार फिर नदी से पानी लेकर जल्दी जल्दी घर पहुंचने के लिए भागा, लेकिन इस बार भी घर आने के बाद दादाजी ने देखा तो टोकरी खाली थी। दादाजी ने पोते को फिर से कोशिश करने के लिए कहा, लेकिन हर बार रास्ते में टोकरी में से पानी निकल जाता था और टोकरी खाली हो जाती थी। लड़का थक गया। दादाजी को बोला, दूर नदी से टोकरी में पानी लाना असंभव है, मैं आपके लिए पानी से भरी बाल्टी ला सकता हूँ। दादाजी ने उत्तर दिया, मुझे पानी की बाल्टी नहीं चाहिए, मैं चाहता हूँ तुम उस कोयले की टोकरी में ही पानी मेरे लिए नदी से लेकर आओ और कोशिश करो। लड़का जानता था कि ये असंभव है, लेकिन उसने अपने दादाजी की बात मान ली और फिर से कोशिश की। इस बार लड़का जितनी जल्दी हो सके दौड़ा, लेकिन टोकरी फिर खाली हो गई। लड़का थक गया। उसने अपने दादाजी को कहा, ओह दादाजी, इस टोकरी से नदी में से पानी लाना मेरे लिए असंभव है। दादाजी ने उत्तर दिया, तुमको लगता है कि ये असंभव है, लेकिन जरा टोकरी को देखो। लड़के ने टोकरी की ओर देखा तो टोकरी उसको बहुत साफ सुथरी दिख रही थी। उसने देखा टोकरी पहले कोयले से काली हो रही थी, अब उसके सारे दाग हट गए थे। अब कोयले की टोकरी अंदर और बाहर से साफ हो गई थी। दादाजी ने कहा, तुमने देखा कि टोकरी अब दाग मुक्त हो गई है। जब आप भगवत गीता पढ़ते हैं तो ऐसा ही होता है। तुम जो पढ़ते हो तुम उसे समझ या याद नहीं रख सकते, लेकिन ये शब्द तुमको अंदर और बाहर से बिल्कुल बदल देते हैं।
तो कई बार हम लोगों के साथ भी ऐसा ही होता है। हम लोग सोचते हैं कि हमें राय साहब जो बता रहे हैं बात, वो हमें समझ में नहीं आ रही है, पर उसका असर जो है वो कैसे होता है वो इस कहानी से हमें पता लगता है। With these few words, I hand it over to Mr. V N Rai ji to please unmute and start his discourse. Rai sir, please.
बहुत सुंदर कथा आपने कही, कहानी अच्छी रही। अच्युतं केशवं राम नारायणं कृष्ण दामोदरं वासुदेवं श्रीधरं माधवं गोपिका वल्लभं जानकी नायकं रामचन्द्रं भजे। बंशी विभूषित करा नवनीरदाभा पीताम्बरादरुणबिम्बफलाधरोष्ठा पूर्णेन्दु सुन्दरमुखा अरविन्द नेत्रा कृष्णात् परं किमपि त्वहं न जाने। नीलाम्बुज श्यामलकोमलाङ्गं सीता समारोपितवामभागम् पाणौ मासा यकचारुचापं नमामि रामं रघुवंशनाथम्। सौराष्ट्रे सोमनाथं च श्रीशैले मल्लिकार्जुनम् उज्जयिन्यां महाकालम् ओंकारं मल्लेश्वरं परल्यां वैद्यनाथं च डाकिनी भीमशङ्करं सेतुबन्धुरामेश नागेश द्वारिकावने वाराणस्या विश्वेशं त्र्यम्बकं गोमतीतटे हिमालये केदारनाथं च घुष्मे च शिवालये। एतानि ज्योतिर्लिंगानि सायं प्रातः पठेत् नरा सप्तजनं करं प्रापं स्मरणं विनश्यति। ब्रह्मा मुरारी त्रिपुरान्तकारी भानु शशि भूमिसुतो बुधश्च। गुरुश्च शुक्र शनिराहुकेतव कुर्वन्तु सर्वे मम मनोरथं सदा। प्रविश नगर की जय सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा। गरल सुधारि पुकरे मिताई, गोपद सिंधु अनल शीतलाई। गरुण सुमेर रेणु समताई, राम कृपा कर चितवा जाई। जय श्री राम, जय जय श्री राम। ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। सर्वे भवन्तु सुखिनः, सर्वे सन्तु निरामया, सर्वे भद्राणि पश्यन्तु, मा कश्चित् दुर्भाग् भवेत्। आप सबको दंडवत प्रणाम। और आज पांचवा स्कंद प्रारंभ हो रहा है। अभी तक हमने उत्तान पाद के वंश का वर्णन किया, मनु जी के एक भाग वंशज का। अब प्रियव्रत के वंश का वर्णन है। प्रियव्रत बड़े प्रतापी राजा थे, आत्माराम थे, अपने स्वरूप में स्थित थे। जगत से पूरा वैराग्य हो गया था उनको। स्कंद पुराण पांच स्टार्ट होता है परीक्षित जी के प्रश्न से। पांडुनंदन परीक्षित महामुनि सुखदेव जी से प्रश्न करते हैं, मुनिवर, प्रियव्रत तो बड़े प्रतापी राजा थे, अपने स्वरूप में स्थित थे, आत्माराम थे, फिर वे संसार में क्यों फंस गए? जिन महापुरुष की अंतःकरण की ज्वाला भगवान के चरणों के स्मरण से शांत हो जाती है, उनको संसार अच्छा नहीं लगता है। प्रियव्रत संसार में रहते हुए कैसे सिद्धियों को प्राप्त कर लिए? क्योंकि दोनों अपोजिट चीजें हैं। महामुनि सुखदेव ने उत्तर प्रारंभ किया, तुम्हारा प्रश्न अति उत्तम है।
जो भगवान के कमल पर चरणों के मकरंद में सराबोर हो जाते हैं, उनको संसार अच्छा नहीं लगता है। लेकिन पांडुनंदन ये भी याद रखो, जब भगवान के चरण का आश्रय ले लेता है तो उसका कोई बिगाड़ नहीं सकता, क्योंकि उसका मन, बुद्धि, इंद्रियाँ सब अपने कर्मों को भगवान को समर्पण कर देती है। और वो जैसे किले में राजा सेफ़ रहता है दुश्मनों से, उसी तरह वे भगवान के चरणों में अपने को समर्पित करके सेफ़ बैठ जाता है। प्रियव्रत बड़े ही प्रतापी राजा थे। मनु भगवान ने देखा कि इनके अंदर सारे गुण हैं शासन करने के। ऐसा देखते हुए उन्होंने <clears throat> क्योंकि महाराजा प्रियव्रत के गुरु थे नारद मुनि, उन्होंने उनको तत्व ज्ञान का अनुभव करा दिया था। मनु महाराज ने कहा कि इससे बढ़िया शासन करने वाला शासक नहीं मिलेगा। और प्रियव्रत को कहा, प्रियव्रत ने कहा कि हम ये शासन नहीं करेंगे। अब बड़ी प्रॉब्लम हो गई। लेकिन आप जानते हैं ब्रह्मा जी का उद्देश्य क्या है? ब्रह्मा जी को भगवान ने आर्डर किया हुआ है सृष्टि का विस्तार करना। तो सृष्टि में कहा क्या हो रहा है उनको सब मालूम पड़ जाता है। जब ब्रह्मा जी को पता चला कि नारद के शिष्य प्रियव्रत महाराज ने शासन करने से मना कर दिया है, संसार बंधन में फंसना नहीं चाहते, तो वेदों और मारीच ऋषियों के साथ ब्रह्मा जी अपने ब्रह्मलोक से नीचे उतरे।
किस लिए नीचे उतरे? सृष्टि के विस्तार के लिए। आकर के उपदेश दिया। किसको उपदेश दिया? महाराजा प्रियव्रत ने शासन करने से इनकार कर दिया था। तो महाराजा प्रियव्रत को उपदेश दे रहे हैं ब्रह्मा जी। और यही गूढ़ तत्व है। इस पहले अध्याय का गूढ़ तत्व है ब्रह्मा जी का भाषण प्रियव्रत को, जिसके छह प्रधान बिंदु हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बिंदु है, ध्यान से सुनिए इसको। ब्रह्मा जी ने कहा कि भगवान में कभी दोष दृष्टि नहीं रखनी चाहिए। दोष दृष्टि का मतलब क्या है? उनको एक्सेप्ट नहीं करना, उनको हमेशा क्रिटिसाइज करना। आपको छोटा सा एग्जाम्पल देते हैं, एक हमारी भाभी हैं बेंगलोर में, तो हमारा प्रवचन सुनती रहती हैं। उन्होंने कहा शिव जी को क्रोध आ गया। हमने कहा आपने रामायण पढ़ी ही नहीं। खैर चलिए, तो यही है दोष निकालना। भगवान के अंदर दोष निकालना, अगर ये प्रवृत्ति है तो कभी उद्धार नहीं होगा। ब्रह्मा जी कह रहे हैं कि देखो मैं ब्रह्मा जो इस सृष्टि को बनाता हूं, महेश जो इस सृष्टि को बिगाड़ते हैं, तुम्हारे गुरु नारद और तुम्हारे पिता मनु विवश होकर के भगवान की आज्ञा का पालन करते हैं। जो भी भगवान कहते हैं उसका पालन करते हैं, उसका अनुसरण करते हैं, उसमें दोष दृष्टि नहीं निकालते। तो पहला सिद्धांत है कि किसी भी देवी देवता में दोष दृष्टि मत देखिए। और इसको एक्सटेंड करके ये भी कर लीजिए कि अपने बड़े बूढ़ों में भी दोष दृष्टि मत देखिए, माता पिता में भी दोष दृष्टि मत देखिए। ब्रह्मा जी का पहला उपदेश है कि सबसे बड़ी कमी होती है मनुष्य में दोष दृष्टि। ऐसा क्यों कहा? इसका लॉजिक दे रहे हैं। तुम अपनी दोष दृष्टि लगाते रहो, लेकिन भगवान के विधान को कोई टाल नहीं सकता, न विद्या से, न तप से, न यज्ञ से, न ज्ञान से, न मन बल से, न बुद्धि बल से, न अर्थ बल से, न धर्म बल से, किसी बल से भगवान के विधान को टाला नहीं जा सकता।
ये दूसरा उपदेश है प्रियव्रत को कि भगवान का जो विधान है सृष्टि का, वो चलता रहेगा, उसको कोई टाल नहीं सकता, किसी भी प्रकार से इसको कोई हिला नहीं सकता इस विधान को। भगवान में दोष दृष्टि नहीं रखना और भगवान के विधान को टालने की कोशिश न करना। भगवान का विधान क्या है? भगवान का विधान यह है कि हमको अपने संस्कारों के अनुरूप शरीर मिलती है उन संस्कारों को भोगने के लिए। हमें जो ये शरीर मिली है, ये हमारे तामस अहंकार से बनी है। भगवान ने सूत्र बनाया है। सांख्य योग में मैंने बताया था कि ब्रह्म ही प्रकृति और पुरुष बना, और प्रकृति में सत्व रज तम तीन गुण जो हैं, तम से शरीर, रजस से इंद्रियाँ और सत्व से अंतःकरण बनता है। ये हमारे ही तमोगुण से हमारी शरीर बनी है। भगवान ने दिया है किस लिए? कि जाओ और इस शरीर से क्या करो? जन्म मरण भोगो, सुख दुख भोगो, भूख प्यास भोगो, चिंता शोक मय भय भोगो। क्या धर्म है? शरीर का धर्म है जन्म लेना और मरना। प्राण का धर्म है भूख और प्यास पैदा करना और उसकी तृप्ति करना। और मन का धर्म है सुख दुख का अनुभव करना। जाओ, ये शरीर जो तुम्हें दिया है इसके द्वारा इनका अनुभव करना है। ये तुम्हारा भोग है, ये तुम्हारा प्रारब्ध है। इसके खिलाफ कोशिश करने, करने से तुम्हारा काम नहीं बनेगा। कर्म को भोगना ही पड़ेगा, इसलिए भोग शरीर तुम्हें मिली है। अगर भोगना नहीं था तो शरीर ही नहीं मिलती। शरीर मिली है तो इसका मतलब शरीर का कारण है। क्यों मिली है? क्योंकि अभी अहंकार मिटा नहीं है। जन्म लेने का जो कारण है वो खत्म नहीं हुआ है, इसलिए जन्म हुआ है।
ये समझाया प्रियव्रत को, फिर क्या समझाया? अब ये शरीर किसी भी जोनी में मिल जाए, मनुष्य जोनी में, स्त्री जोनी में, नपुंसक जोनी में, या किसी भी वर्ण में मिल जाए, ब्राह्मण वर्ण में, क्षत्रिय वर्ण में, वैश्य वर्ण में, शूद्र वर्ण में, कहीं भी मिल जाए, उसके अनुरूप अपना कर्तव्य करना, यही हमारा धर्म है। हमने आपको बताया था ये एक योगी को सिद्धि प्राप्त हो गई अहंकार में, स्त्री अपने पति की सेवा कर रही थी, देर हो गई तो उल्टा पुल्टा बोला, उसने कहा जाओ चांडाल तुमको ज्ञान देगा। चांडाल जो कसाई था उसने ज्ञान दिया। चांडाल पहले ही बोल दिया स्त्री ने भेजा होगा तुमको, क्यों? वो अपना कर्तव्य कर रहा है जो उसको मिला है, जिस जोनी में पैदा हुआ है। संसार से असंग है, निर्लिप्त है, अलेप है और स्व में बैठा हुआ है। जब स्व में बैठा रहता तो उसको कोई छू नहीं सकता। तो ये चौथा संदेश दिया कि शरीर तुम्हें मिली है तो भोगना ही पड़ेगा, कर्म करना ही पड़ेगा जो इस शरीर के लिए निश्चित किया हुआ है। शत्रु तुम्हारे पीछे लगेंगे, ऐसा समझाकर ब्रह्मा जी ने महाराज प्रियव्रत को कन्विंस किया कि तुम्हें पिता की आज्ञा का उल्लंघन नहीं करना चाहिए। और चूँकि वहाँ उनके गुरु नारद भी प्रेजेंट थे, गुरु की प्रेजेंस में वार्तालाप हो रही है, इसलिए महाराज प्रियव्रत ने राज स्वीकार कर लिया। मनु महाराज खुश हुए, ब्रह्मा जी की वंदना करके अपने लोक को चले गए। अब महाराज प्रियव्रत ने ब्रह्मा जी की बात स्वीकार कर ली गुरु के प्रेजेंस में। तब उन्होंने क्या किया? बर्हिष्मती जो कि विश्वकर्मा की पुत्री थी उससे शादी किया। और बाद में बात करेंगे, बाद में।
उनसे उनके दस पुत्र हुए। दस पुत्रों में तीन पुत्र ऐसे हुए जो नारद जी की विचारधारा के थे, नैष्ठिक ब्रह्मचारी, संसार छोड़ के चले गए तप करने। सात बच गए। महाराज प्रियव्रत ने बहुत अच्छा शासन किया, ग्यारह वर्षों तक शासन किया और ये निश्चित किया कि उनके शासन में प्रजा को कोई कष्ट न हो। लेकिन उन्होंने देखा कि सूर्य भगवान मेरु की परिक्रमा करते हैं तो जब पृथ्वी सामने आती है तो पृथ्वी के आधे भाग में दिन, आधे भाग में रात होती है। ये उनको पसंद नहीं था। महाराज प्रियव्रत ने एक पैरेलल रस बनाया सूर्य की तरह और सात चक्कर पृथ्वी के लगा दिए। और जब ये रथ चला और सात चक्कर लगाया तो रथ की लकीरें जो धस गई, वहाँ सात महासमुद्र बन गए। और जो बाकी भाग थे, वो सात महाद्वीप बन गए। तो ये जो आप देख रहे हैं पृथ्वी पर सात महाद्वीप और सात समुद्र, महाराज प्रियव्रत की देन है। ऐसा प्रतापी राजा सात द्वीपों को बना करके सुरक्षित कर दिया। उनके अंदर उतने, उनके वन, उनकी नदियाँ, उनके पहाड़ बनाए और सुरक्षित कर दिया पूरी प्रजा को महाभारत प्रियव्रत ने। और फिर जो उनके सबसे बड़े पुत्र थे आग्निक महाराज, हाँ, सातों पुत्रों को सात द्वीप का राजा बनाया था। जो आग्निक महाराज थे उनको जम्बू द्वीप का राजा बनाया, जो हम लोगों का है। और जब महाराज गए तो उन्होंने अग्निक महाराज को शासन सौंप करके चले गए। तो प्रियव्रत के बाद अग्निक महाराज आए, ये भी बड़े प्रतापी राजा थे।
इनको भी कोई संतान नहीं थी। संतान प्राप्ति के लिए जितनी सामग्री है, उन्होंने इकट्ठा किया। ऋत्विजों को बुलाया, जजमान को बुलाया, ऋषियों को बुलाया, पंडितों को बुलाया, ब्राह्मणों को बुलाया, सारी सामग्री इकट्ठा की, ब्रह्मा जी को पता लग गया। क्यों? देखिए, जो पुरुष पहुँच जाता है, जैसे ब्रह्मा जी हैं, शिव जी हैं, या बड़े बड़े हमारे गुरु कैंची धाम वाले, उनके अंदर कुछ विद्याएँ आ जाती हैं, जैसे आकाश गमन करते हैं। जिस तरह से मन एक जगह से दूसरी जगह जाता है, उनका शरीर भी उसी गति से दूसरी जगह चला जाता है। वो दूसरी जगह का दृश्य देख सकते हैं, दूसरी जगह क्या वार्तालाप हो सकती है वो सुन सकते हैं। तो ब्रह्मा जी सब कुछ समझ गए यहाँ क्या हो रहा है, इसलिए अपने दरबार से एक अप्सरा को भेज दिए। क्यों? ये राजा तो सृष्टि का विस्तार करना चाहता है और वही ब्रह्मा जी चाहते हैं। वो अप्सरा आई, आग्निक महाराज समाधि में बैठे थे, झनझनकार करती हुई आई, खोले देखे अप्सरा आई है। उसके रूप का वर्णन ऐसे किए जैसे कोई भगवान प्रकट हो गए। और बाद में उसी अप्सरा से शादी किए, क्योंकि वो तो ब्रह्मा जी का विधान था सृष्टि को बढ़ाने के लिए अप्सरा को भेजे थे। उसका नाम था पूर्व चित्ती। अग्नि महाराज हज़ारों साल तक शासन किए और पूर्व चित्री से नौ पुत्रों को जन्म दिया और सबसे बड़े पुत्र नाभि महाराज को जम्बूद्वीप का शासन देकर के चले गए। नाभि महाराज भी बड़े प्रतापी राजा थे। इन्होंने भी पुत्र प्राप्ति के लिए बहुत सारे सामान इकट्ठे किए। ब्राह्मणों को बुलाया, ऋषियों को बुलाया, मुनियों को बुलाया, जजमानों को बुलाया। लेकिन नाभि महाराज इतने प्रतापी थे कि ध्यान में मग्न हो गए। कैसा ध्यान देखिए, दो तरह का ध्यान होता है, एक लौकिक पारलौकिक ध्यान और एक आध्यात्मिक ध्यान। लौकिक पारलौकिक ध्यान हम लोग लगाते हैं क्योंकि संसार में लगाते हैं। आध्यात्मिक ध्यान क्या है? संसार के परे।
अब इसको यूँ समझिए, जीव क्या है? चेतन और जड़ की ग्रंथि बन गई। जड़ चेतन ग्रंथि बड़ी बड़ी, अद्यपि मृषा छूटई बड़ी कठिनाई। तुलसीदास जी ने कहा कि जड़ और चेतन की ग्रंथि बन गई है और है तो मिथ्या, लेकिन छूटती नहीं है। तो नाभि महाराज ने चेतन में समाधि लगाई, जड़ का तिरस्कार करके। वहाँ तो केवल ब्रह्म ही ब्रह्म और तो कुछ है नहीं। नाभि महाराज की इस तपस्या को देख करके आज भगवान प्रकट हो गए। कहाँ प्रकट होते हैं भगवान? इसका भी एक सिद्धांत है। जब आपके अंतःकरण में कोई चीज़ नहीं रहती है, पूरा खाली हो जाता है, शुद्ध हो जाता है, तब वहाँ प्रकट होते हैं। लेश मात भी वहाँ कुछ रहेगा तो नहीं प्रकट होंगे, क्योंकि वो विकार है। विकार भगवान को पसंद नहीं। तो नाभि महाराज के यज्ञशाला में जब प्रकट हुए तो सारे ब्राह्मण स्तुति करने लगे उनकी। ये क्या हुआ? यज्ञ पुरुष प्रकट हो गए, भगवान आप प्रकट हो गए। हमारे महाराज धन्य हैं, जिनकी कठिन आराधना से आप खुद ही आ गए। हम तो आपको समझ नहीं सकते। आप तो किसी वस्तु से प्राप्त होने वाले नहीं हैं, लेकिन आप प्रकट हो गए। नाभि महाराज को आशीर्वाद दिया। क्या आशीर्वाद दिया? हम्म। क्योंकि नाभि महाराज भी ऐसे राजा थे, पहुँचे हुए, अभी तक जि, जितनी आपने सुनी प्रशंसा उनसे कहीं आगे। तो वो उनकी मांग भी ऐसी होगी। उन्होंने मांग क्या की? मुझे पुत्र रत्न मिले, लेकिन आप जैसा मिले। भगवान ने कहा मेरे जैसा तो कोई है नहीं, मैं तो अद्वितीय हूँ, इसलिए मुझे खुद आना पड़ेगा। कहा कि मैं ही आऊँगा। और उनकी पत्नी के गर्भ में गए और कौन पैदा हुआ? यज्ञ पुरुष नारायण भगवान। ऋषभ देव महाराज प्रकट हुए। नाम सुना होगा आपने, भगवान ऋषभ देव।
भगवान खुद ही ऋषभ देव बन के आए हैं। इन, इनके अंदर सारी शक्तियाँ हैं, सब कुछ है। किस लिए आए हैं, इसका भी विधान है। भगवान क्यों आते हैं, क्यों मान ली बात? उपदेश देने के लिए, धर्म की स्थापना करने के लिए। धर्म की स्थापना करने के लिए आए ऋषभदेव महाराज। अब इस ऋषभदेव महाराज के सौ पुत्र हुए और सैकड़ों यज्ञ उन्होंने किया। अब इन सौ पुत्रों की कहानी अलग है। इसमें से 81 पुत्र तो ब्राह्मण बन गए, क्रियाक्रम वाले ब्राह्मण, शुद्ध ब्राह्मण। और सबसे बड़े पुत्र का नाम था भरत, जिनके नाम पर हमारे देश का नाम भारतवर्ष है। और बाकी जो नौ थे उन्होंने जम्बूद्वीप के एक एक पार्ट को ले लिया, शासन किया। ऋषभ महाराज ने जो उपदेश दिया है बहुत ही सारगर्भिक उपदेश है। प्रजा को कहा अपने कर्तव्य का पालन करो, देखिए हमारे लिए है, लेकिन उसमें लिप्त मत रहो। संस्कार जो करा रहा है उसको करते रहो, अच्छा है बुरा है उसके फल की तरफ दृष्टि एकदम मत दो। और जब उसमें नहीं रहोगे तो तुम्हारा संस्कार ही होगा। जब तुम्हारी अपनी इच्छा डिजायर कुछ नहीं होती है तो क्या होता है, संस्कार निकलता है। और जब आपकी इच्छा डिजायर होती है तो संस्कार बाधित हो जाता है, एक नया संस्कार बन जाता है जो इस नई इच्छा से बना और चित्त में जाके चिपक जाता है। तो ऋषभदेव महाराज ने कहा अपनी प्रजा को, संस्कार बनने मत दो, संस्कार को निकलने दो। जो भी निकल है, अच्छा है बुरा है, उसकी तरफ नजर मत। इसीलिए भगवान ने गीता में कहा है विकर्ण देवाद्वारस्ते ना फलेषु कदाचन। यही भगवान ऋषभदेव है, होने दो उसको।
तुम कहाँ रहो? भगवान के चरणों की शीतल छाया के मकरंद में अपने को डुबोए रहो, सराबोर रहो उसमें। उधर संस्कार निकल रहे हैं, इधर संस्कार बन नहीं रहे हैं। क्या हो रहा है? एक समय आएगा सारे संस्कार निकल जाएँगे और जन्म मरण का कारण ही खत्म हो जाएगा। जन्म मरण का कारण संस्कार और कुछ नहीं है। अगर आप इच्छा जनित कर्म करते हो वही संस्कार बनाता है, अनिच्छा जनित कर्म संस्कार नहीं बनाता। जब आप समता में रहते हो, सुख दुखे समय कृत्वा लाभा लाभो जया जयो, कोई संस्कार नहीं बनता। उस समय संस्कार निकलता है। यही उपदेश गीता में भगवान ने अर्जुन को कहा और यही उपदेश ऋषभ महाराज अपनी प्रजा को यहाँ दे रहे हैं, सदाचार का उपदेश। और पुत्रों में ज्येष्ठ पुत्र थे भरत, महाराज भरत, इन्हीं के नाम पर भारतवर्ष है। ऋषभ महाराज ने शासन किसको दिया? भरत जी को दिया। भरत जी की कहानी है बड़ी विचित्र। दो कहानियाँ हैं भरत जी के बारे में। एक है कि संसार में फंसता कैसे है मनुष्य। भरत जी गंडकी नदी के किनारे ध्यान में मग्न थे, समाधि में थे। उसी समय एक हिरनी पानी पीने आई, लेकिन जब जैसे ही वो सरोवर में आई, सिंह ने दहाड़ लगा दी और सिंह के दहाड़ से वो एकदम डर गई, चौंक कर चारों तरफ देखने लगी और इतनी डरी कि गंडकी नदी का छलांग मार करके ऊपर उधर जाने की कोशिश की और उसके पेट में बच्चा था, वो बच्चा हिल गया, योनि से बाहर निकलकर नदी में गिर गया। और उस दहाड़ से भरत महाराज ने देखा कि बच्चा तो नदी में बहता हुआ जा रहा है, उनको दया आ गई, बच्चे को पकड़ लिया, अपनी कुटिया में ले गए, हम्म, उसका लालन पालन करने लगे। हम्म, उसको गोद में लेके घूमते थे, छाती में लेके घूमते थे। आसक्ति हो गई उस बच्चे के अंदर। इतनी आसक्ति हो गई कि हालाँकि सिद्धियों को प्राप्त कर चुके थे, असंग हो चुके थे संसार से, बहुत उच्च कोटि में पहुँच चुके थे, लेकिन इतनी उनकी उसमें प्रीति हो गई कि मरते समय भी उनकी गोदी में बच्चा था। और जैसा भगवान ने कहा है गीता में कि मरते समय जो याद करते हो वही अगला जन्म होता है। क्यों? क्योंकि संस्कारों की रील चलती है और जो सबसे प्रबल रील होती है वो रुक जाती है। आपने सारे कर्म किए, उसमें एक मर्डर भी किया। मरते समय सबसे प्रबल रील उस मर्डर पर रुक जाएगी। अगले जन्म में ऐसा जन्म होगा कि तुम्हारा मर्डर होगा, वही कारण बनेगा। अब इनकी जो आस्था थी, इनका प्रेम था, अनुराग था, दया थी, करुणा थी उस हरणी के बच्चे में, इसलिए हरिण के बच्चे बन गए दूसरे जन्म में। लेकिन चूँकि उनकी स्मृति बनी रही, इसलिए हरिण के बच्चे बनते हुए भी उनका जो पहले से इकट्ठा हुआ धन था, जो तपस्या की थी, जो साधना की थी, वो सब संचित थी। और ये शरीर छोड़ करके फिर वो ब्राह्मण शरीर प्राप्त किए। ब्राह्मण शरीर प्राप्त किए तो उन्होंने देखा कि हमने बहुत अनर्थ किया, संसार में लग गए और हरिण बन गए। तो अब पूरे संसार को उन्होंने त्याग दिया, सब कुछ त्याग दिया। उनको लोग पागल की तरह समझते थे, कोई मारता था, कोई थूकता था, कोई कुछ करता था, कोई कुछ करता था, पड़े रहते थे जहाँ है वहीं। तो एक राजा था, वो राजा मुनि कपिल मुनि से ये पूछने जा रहा था कि किसकी शरण लें, सबसे उत्तम कौन है। राजा पालकी में चार कहार लगाए हुए थे, एक कहार कहीं छूट गया। हम्म, तो देखा क्या करें,
जरासंध पिता के कोई संतान नहीं थी।
दुखी होकर के वो मरने गया। जैसे भागवत में ही कथा आती।
बीच में एक और कथा आती है, बड़ी रोचक। उस राजा से पहले एक डाकुओं का गिरोह था और डाकू तो तामसिक थे और उनके ग्रुप में जितने थे सब शूद्र थे। तो शूद्र लोग क्या करते हैं, बलि चढ़ाते हैं देवी को अपनी कामना की पूर्ति के लिए। तो भद्रकाली को पशु की बलि चढ़ानी थी। एक पशु लाया, वो भाग गया, देखा कहीं कुछ नहीं है, ये मिल गए पड़े हुए ध्यान में। बोला पशु से अच्छा मनुष्य है, देवी और खुश हो जाएगी। रस्सी में बांध के इनको घसीट के ले गए भद्रकाली के यहाँ। अपनी तलवार निकाली, इनका सर नीचे किया काटने के लिए। जैसे ही तलवार निकाली तो भद्रकाली के पत्थर से मां निकली विकराल रूप में, लाल लाल आंख के साथ, दहाड़ लगाई बहुत तेज, और उसी तलवार से उन सबका वध कर दिया। देखो ये क्या कहानी क्या कहती है, जाको राखे साइया मार न सके इनको। ये मारना चाहते थे, इनको नहीं मार पाए। क्यों? भद्रकाली जिनकी पूजा के लिए इनको चढ़ाना चाहते थे, उन्होंने ही उनको खत्म कर दिया। ऐसे थे महाराज भरत। तो इस राजा ने क्या कहा कि इस आदमी को भी एक चौथा कहार बना दो, हमारी जो बग्गी जा रही उसमें चौथा कहार ये भी रहेगा। अब इनको घसीट के लाए, सब घसीट के लाए और उसमें लगा दिया। लेकिन ये जब चलते थे तो आगे कोई जीव न मरे, अपने पैरों को ऐसे बचा बचा के चलते थे, तो इसलिए बग्गी जो है डगमगा जाती थी। राधा को, राजा को क्रोध आ गया, डांटा कहारों को। कहारों ने कहा कि हमारी गलती नहीं, ये नया आया है, इसकी गलती है। राजा ने इनको भी डांट लगाई, ठीक से चलो नहीं तो जानते नहीं हो। जैसे यम महाराज दंड देते हैं, उसी तरह राजा भी अपनी प्रजा को दंड देता है, ठीक से चलो। हम्म? डांटने लगा और बहुत बड़ी बड़ी चीजें धर्म की कहने लगा इनको। राजा का धर्म होता है प्रजा का पालन करना, प्रजा का धर्म होता है राजा की आज्ञा का पालन करना, और राजा का धर्म है प्रजा को शासन में रखना।
अब यहाँ पर गूढ़ तत्व आता है। बहुत ही गूढ़ तत्व है ये। क्या है? भरत जी ने कहा, भरत जी का कहना दो पार्ट में है। पहला पार्ट राजा के व्याख्यान का उत्तर देना कि तुमने ठीक कहा। हम्म। भार जो होता है उठाने के लिए ही होता है। हम उठा रहे हैं। मार्ग जो होता है चलने के लिए होता है, हम चल रहे हैं। लेकिन तुमने जो स्वामी और शिष्य का फार्मूला बताया, वो तो मेरी समझ में नहीं आया। कौन किसका स्वामी है, कौन किसका शिष्य है? तो भार वाले पार्ट को अलग समझाया, स्वामी शिष्य को अलग समझाया। देखिए भार वाले को क्या कहता है। न कोई भार है, न कोई ढोने वाला है। बड़ी उच्च कोट की आध्यात्मिक शिक्षा है ये। क्यों? कहते हैं ये शरीर जो भार को ढो रही है, ये भी पृथ्वी का ही अंग है। जैसे पृथ्वी है, उसी तरह ये शरीर भी है। जब ये शरीर चलने लगती है तो ये भार उठाने लगती है। शरीर क्या है? वर्णन किया शरीर का। पैर है, टखने हैं, घुटने हैं, कमर है, वक्षस्थल है और कंधे हैं। ये सब शरीर है, पृथ्वी का पार्ट ही है। और इस कंधे पर जो पालकी का जो डंडा है, वो भी पृथ्वी का पार्ट है। पृथ्वी पृथ्वी पर बैठी है और उस डंडे से जो पालकी चल रही है, उसके अंदर जो बैठा है, वो भी पृथ्वी का ही पार्ट है। और जो उसकी शरीर है या जो ये पृथ्वी है, ये भी मिथ्या है। क्यों? क्योंकि पृथ्वी बनी है परमाणुओं से। परमाणु भी मिथ्या है कि वो भी बने हैं छोटे कणों से, वो भी मिथ्या है कि वो भी बने हैं अत्यंत छोटे कणों से। तो क्या भार और क्या भार ढोने वाला, सोचो इसको, इसमें श्रम नहीं होना चाहिए। तुमने कहा श्रम होता है।
दूसरा पार्ट समझाया। क्या? दूसरा पार्ट समझाया कि तुमने कहा, <clears throat> मैं तुम्हारा सेवक हूँ और तुम हमारे स्वामी हो। न मैं तुम्हारा सेवक हूँ, न तुम मेरे स्वामी हो। इन संसार में सेवक और स्वामी का संबंध केवल एक ही है। कौन? ब्रह्म हमारा स्वामी है और हम उसके सेवक हैं, और कोई नहीं। स्वामी सेवक का कहीं फार्मूला नहीं है। हम तो ब्रह्म की सेवा करते हैं, उसके सेवक हैं। और तुम तो संसार की सेवा करते हो। संसार क्या है? पदार्थ, जड़। ब्रह्म क्या है? चेतन। मैं तो चेतन की सेवा करता हूँ, तुम तो जड़ की सेवा करते हो। फिर उन्होंने समझाया कि देखो, जड़ और चेतन की ग्रंथि बनी। कैसे बनी? जैसे पुरुष और स्त्री एक दूसरे से जुड़ जाते हैं, बड़ी ग्रंथि बनी। और शरीर में जितनी 21 तत्व हैं, पाँच कर्म इंद्रियाँ, पाँच ज्ञान इंद्रियाँ, मनचित बुद्धि, अहंकार, ये सारे के सारे क्या है? जड़ और चेतन की ग्रंथि है। कैसी ग्रंथि है? पाँच कर्म इंद्रियाँ, पाँच ज्ञानेन्द्रियाँ और अहंकार। ये चित्त की वृत्ति है। चित्त में ये वाइब्रेशन उत्पन्न करते हैं। अहंकार से ज्ञान शक्ति, आँख देखती है, कान सुनता है, त्वचा स्पर्श करती है, जेवा रस लेती है, नाक गंध लेती है, और फिर ये आर्डर करती है कर्म इंद्रियों को, वो कर्म करती है। तो इन ज्ञान इंद्रियों का विषय क्या है? हम्म? इन ज्ञान इंद्रियों का विषय है गंध, स्वाद, रूप, स्पर्श, शब्द। इन विषयों को ज्ञान इंद्रियाँ पकड़ती हैं।
और कर्म इंद्रियों का विषय क्या है? करना, मुँह से बोलना, हाथ से पकड़ना, पैर से चलना, लिंग से संभोग करना, मल त्याग करना, एक कर्म इंद्रियों का कर्म है। कर्म इंद्रियों का विषय ये है और ज्ञान इंद्रियों का विषय वो पाँच तन मात्राएँ हैं और अहंकार का विषय शरीर है। बड़ी उच्च कोट का अध्यात्म है ये, समझने की कोशिश करिए। इक्कीस तत्वों का विश्लेषण किया बाईस, जिसमें एक ज्ञान, ज्ञान इंद्रियों का विषय क्या है? जिसको ज्ञान इंद्रियाँ पकड़ती हैं। शब्द है, स्पर्श है, रूप है, रस है, गंध है, ज्ञान इंद्रियों के विषय है। शब्द को कान पकड़ता है, स्पर्श को त्वचा पकड़ती है, रूप को आँख पकड़ती है, स्वाद को जीवा पकड़ती है, गंध को नाक पकड़ती है। तो ज्ञान इंद्रियों का विषय ये पाँच तन्मात्राएँ हैं और कर्म इंद्रियों का विषय पाँच कर्म है। मुँह का कर्म क्या है? बोलना। हाथ का कर्म क्या है? पकड़ना और छोड़ना। पैर का कर्म क्या है? चलना। लिंग का कर्म क्या है? संभोग करना। उपादान का क्या है? मल त्याग करना। और अहंकार का विषय है ये शरीर। तमस अहंकार से ही तो शरीर बना। हमारे तीन अहंकार थे, सत्व, रज और तम। तम से शरीर बना, रज से इंद्रियाँ बनी और सत्व से अंतःकरण बना, मन, चित्त, बुद्धि, अहंकार। तो भरत जी कह रहे हैं कि स्वामी और सेवक कहाँ से आ गया? तू कब से मेरा स्वामी बन गया, तेरा सेवक बन गया? मैं तो इस विद्या में विश्वास करता हूँ जो तुमको मैंने बताया। न कोई किसी का सेवक है, न किसी का स्वामी है, सब अपना अपना धर्म निभा रहे हैं। देखिए, यही चीज हमारे सनातन धर्म में थी पाँच हजार साल पहले, जब राजा शासन करता था, इस प्रकार शासन करता था कि सब अपना धर्म निभा रहे हैं, न कोई शासक है न कोई शास्य है। आज हम वेस्टर्न फिलोसफी पढ़ते हैं, वेस्टर्न बुक पढ़ते हैं मैनेजमेंट की, जहाँ मैनेजर है और वर्कर है। इसीलिए प्रोडक्टिविटी आती नहीं है, इसीलिए तत्वज्ञान आता नहीं है, इसलिए बुद्धि खुलती नहीं है, इसलिए चीजें आती नहीं, इसलिए इनोवेशन आता नहीं है। आप पुराने जमाने के ज्ञान में चले जाइए, अपने आप हृदय के अंदर प्रकट हो जाएगा इनोवेशन, अपने आप। पढ़ने की जरूरत नहीं है, सुनने की जरूरत नहीं है।
तो जब महाराज भरत ने राजा को समझाया तो राजा तो एकदम चकित हो गया, क्योंकि वो भी बहुत पहुँचा हुआ राजा था, कपिल मुनि के पास जा रहा था। उठ करके पालकी से दंडवत किया कि मेरा अपराध क्षमा करिए। क्यों? आप कौन है पहले बताइए। मैं भगवान के सुदर्शन से नहीं डरता, चक्र से, शंकर के त्रिशूल से नहीं डरता, मैं डरता हूँ तो ब्राह्मणों से। आप ब्राह्मण हैं क्योंकि जनेऊधारी दिखते रहे हैं, और ब्राह्मणों से भगवान भी डरते हैं। आप हमारा अपराध क्षमा करिए। बताइए, कहीं आप कपिल मुनि तो नहीं है, कहीं आप दत्तात्रेय तो नहीं है, कौन है आप? हमारा अपराध क्षमा करिए, मैंने बहुत बड़ा अपराध किया है। मेरी बुद्धि आपने खोल दी, मेरे ज्ञान चक्षु आपने खोल दिया, जिस चीज को प्राप्त करने जा रहा था वो यहीं मिल गया। तो ये बहुत बड़ा गूढ़ तत्व भरत महाराज ने राजा को दिया। राजा अत्यंत प्रसन्न। हम्म। फिर ऋषभ देव ने भरत जी को शासन दे दिया था, राज किया, बहुत दिनों तक राज किया, धर्म की स्थापना कर दी। और उसके बाद भरत जी का और रहुण का बहुत संवाद हुआ। गूढ़ प्रश्न पूछे, उसके उत्तर दिए, और मेरे ख्याल से उसको यहाँ पर लेना डायरिया हो जाएगा। सारे गूढ़ तत्व को एक साथ मिला देने से डायरिया हो जाता है। इसलिए अब तक जो हमने कहा उसको ध्यान में रखिए। क्या क्या ध्यान में रखिए? दो चीजें जो शुरू शुरू में कहा गया, सृष्टि बनी कैसे है, जड़ और चेतन से बनी है। जड़ चेतन के संयोग को ही जीव कहा जाता है। जैसे छोटी छोटी ग्रंथियाँ हैं, आँख है, क्या आँख देखती है? आँख नहीं देखती। तो लोग अंधे क्यों होते हैं? आँख तो रहती है।
आँख के पीछे चेतन देवता खड़ा है, सूर्य देवता, वो देखता है। तो एक चेतन पीछे खड़ा है और आगे एक जड़ है आँख, गोलक, पुतली, दोनों मिलके काम कर रहे हैं, दोनों मिले हुए हैं। इसी तरह से जितनी इंद्रियाँ हैं, जड़ चेतन की ग्रंथि है, सारी इंद्रियाँ, जड़ भी है, चेतन भी है, और उसी तरह से शरीर का भी है, जड़ चेतन की ग्रंथि। इस जड़ चेतन की ग्रंथि को पहचानना है और अपने को ये कहना, मैं जड़ नहीं हूँ, मैं शरीर नहीं हूँ, मैं आत्म तत्व हूँ। ये जितने धर्म हो रहे हैं, शरीर के हो रहे हैं, ये इसका मेरे से लेना देना नहीं है। लेकिन हम क्या कहते हैं, मैं शरीर हूँ, इंद्रियाँ मेरी हैं, धन मेरा है, पुत्र मेरा है, ये मैं और मेरा जो है, ये भगवान की माया है। भगवान ने फंसा दिया है आपको माया में। और जब तक भगवान की करुणा नहीं होगी, आप इस माया को पार नहीं कर सकते। चाहे भले ही कितने जन्म तक समाधि लगाते रहें, तप करते रहें, विद्या अध्ययन करते रहें, वेदों का ज्ञान लेते रहें, उपनिषदों का ज्ञान लेते रहें, सब कुछ करते रहें, आप इसको पार नहीं कर सकते। इस माया को पार करने के लिए भगवान की करुणा ज़रूरी है। और भगवान की करुणा कब आएगी? तीन चीज़ों से। एक, रात दिन भगवान का श्रवण करना, उनके गुणों का। उनके गुणों का श्रवण करना, उनके गुणों का मनन करना, उनके गुणों का कीर्तन करना। जितनी इंटेंसिटी से आप श्रवण मनन कीर्तन करेंगे, उतनी इंटेंसिटी से आपके जो कलमश चित्त में इकट्ठे हैं संस्कार जलते जाएँगे। आपको जलाने की ज़रूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि वैराग्य रूपी अग्नि में जल रहे हैं। आपने संसार को छोड़ दिया, छोड़ना मने वैराग्य। उस वैराग्य रूपी अग्नि में वो जल रहे हैं। और जितनी इंटेंसिटी से आप इधर काम करेंगे, उतनी इंटेंसिटी से वो जलेंगे और उतनी जल्दी वो भस्म हो जाएँगे। और जब वो भस्म हो जाएँगे, तब क्या होगा? आत्मा और परमात्मा एक ही है, जीव अलग है।
जीव क्या है? जड़ चेतन की ग्रंथि है। उसमें आत्मा चेतन है और प्रकृति जड़ है। इन दोनों के संबंध से जीव बन गया है। भोगता कौन है? जड़ भोगता है, चेतन नहीं भोगता है। शरीर भोगती है, आत्मा नहीं भोगती। करता कौन है? ये शरीर करती है, चेतन नहीं करता। वो तो अकर्ता है, अजन्मा है, अभिकारी है, उसमें कोई विकार नहीं होता, न बढ़ता है, न घटता है, न जन्म लेता है, न मरता है, जस का तस रहता है। और इधर क्या है? जस उल्टा, शरीर जन्म लेती है, शरीर मरती है। शरीर को भूख और प्यास क्यों लगती है? क्यों लगती है भूख प्यास? शरीर का धर्म जन्म लेना और मरना है। भूख प्यास किसका धर्म है? प्राण का। प्राण क्या है? ये संबंध है बिटवीन जड़ और चेतन। ये डोरी प्राण की निकल गई, दोनों का संबंध छूट गया। तो ये प्राण से ही भूख और प्यास लगती है। सुख दुख किसको होता है? मन को। मन ही सुख दुख करता है। और सबसे बड़ा दुष्ट मन है, सबसे बड़ा शत्रु आपका मन है, और सबसे बड़ा मित्र भी मन है। ये मन आपको नरक में भी ले जाएगा, ये मन आपको स्वर्ग में भी ले जाएगा, ये मन आपको मुक्ति भी दे देगा, और ये मन आपको वैकुंठ धाम में भी पहुँचा देगा। आपके ऊपर डिपेंड करता है इसको आप हैंडल कैसे करते हो। तो महाराज भरत ने जड़ चेतन की ग्रंथि का जो उपदेश दिया, उसके ऊपर बहुत सारे प्रश्न राजा ने किया, बहुत गूढ़ प्रश्न किया। तो प्रश्न और उत्तर अगले संवाद में करेंगे, बहुत ही गूढ़। ऐसा लगेगा आपको कि बहुत ठीक कह रहा है, सही कह रहा है, होता भी वही है। और फिर उस सही को किस तरह आध्यात्म विद्या से महाराज भरत समझाएँगे, लाजवाब होगी वो, समझने लायक होगी। तो आज के व्याख्यान में क्या कहा कि 21 तत्वों में जड़ और चेतन है, 21 में। और ये शुरू में ही सांख्य योग में कह दिया था कि पुरुष और प्रकृति वही बना, और प्रकृति में पुरुष का बीज पड़ गया, संसार बन गया।
प्रकृति क्या है? पाँच कर्म इंद्रियाँ, पाँच ज्ञान इंद्रियाँ, पाँच तन मात्राएँ, पाँच स्थूल शरीर, मन, ये सब प्रकृति है। लेकिन इनके अंदर वो ब्रह्म छिपा हुआ है। अगर ब्रह्म न रहे तो काम ही नहीं करेंगे। ये सब जड़ हैं, बेसिकली जड़ हैं, लेकिन इनके पीछे चेतन छिपा हुआ है। और उस चेतन और जड़ की ग्रंथि से काम हो रहा है। चेतन न रहे तो ये तो जड़ है, बेकार है, किसी काम के नहीं। लेकिन वो चेतन छिपा हुआ है, वो कुछ करता नहीं है। उसकी प्रेजेंस है, जैसे कैटलिस्ट होता है, अमोनिया सिंथेसिस कैटलिस्ट, केवल उसकी प्रेजेंस है। दोनों प्रोडक्ट रिएक्शन करते हैं उसकी प्रेजेंस में, उसको कुछ नहीं होता है कैटलिस्ट को, वो अछूता रहता है। उसी तरह ये चेतन है, अछूता रहता है, लेकिन उसकी प्रेजेंस में ये जड़ काम करते रहते हैं। सुख दुख लाभ हान जय पराजय जश यश यश, हम्म, ये सारी चीजें किसमें है? इस ग्रंथि में है। जड़ में होती है लेकिन चेतन का प्रेजेंस है। और इसी को समझना है कि जड़ और चेतन को अलग कर देना है। कैसे अलग कर देना है? तुलसी बाबा कहते हैं मृषा है, मिथ्या है, लेकिन बड़ी कठिनाई से छूटती है। कठिनाई भी है और सरल भी है। सरल क्या है? हमेशा ध्यान रखो कि हम शरीर नहीं है, ये सारा संसार, ये स्त्री पुरुष, धन दौलत मेरी नहीं है, न मैं इसका हूँ। इसका ध्यान रखो हमेशा। जितना ध्यान रखोगे और जितनी इंटेंसिटी से ध्यान रखोगे उतनी भला होगा। क्यों? जब इसमें आप फंस जाओ कि ये मेरा है, तो इस मेरे के लिए कर्तव्य करोगे, इसको प्राप्त करने के लिए कि ये कहीं चला न जाए और मिले और जो है वो जाए न, जाने न पाए, और इसी में फंस जाते हो। इसलिए क्या समझो, जो है सब चला जाए, मुझे फर्क नहीं पड़ता। जो कबीर कहते हैं, जो घर फूके अपना चले हमारे साथ। हमारा शिष्य बन, बनना है तो पहले घर फूक के आओ। ये नहीं कि घर भी रहे और शिष्य भी बनो, दोनों नहीं चल सकता। तो घर क्या है? धन है, दौलत है, पुत्र है, स्त्री है, शरीर है, इंद्रियाँ हैं, कर्म इंद्रियाँ हैं, ज्ञान इंद्रियाँ हैं, मन है, बुद्धि है। सबको फूंक दो तब मेरे पास आओ। हम्म? जब ये सब नहीं रहेंगे तो क्या रहेगा? शुद्ध चेतन। और शुद्ध चेतन क्या है? ब्रह्म ही है।
वही ब्रह्म है। इसलिए कहते ना आम ब्रह्मास्मि, चेतन। तो हर समय व्यावहारिक रूप में हम लौकिक पारलौकिक जितने कर्म कर रहे हैं, सब मिथ्या है। क्यों? क्योंकि वो चेतन में नहीं हो रहे हैं, वो जड़ में हो रहा है। जड़ के द्वारा हो रहे हैं, जड़ में हो रहे हैं, जड़ के लिए हो रहे हैं। इसलिए ये ध्यान हमेशा रहे, क्या हम चेतन हैं, भगवान के अंश हैं, ये सब हमसे अलग है, इसमें हमारी वृत्ति नहीं होनी चाहिए, आसक्ति नहीं होनी चाहिए, इसका लेप नहीं लगना चाहिए, इसमें हाय हाय नहीं करना चाहिए कि अब ये कर लिया इतना, अब इतना और करें, इतने को जीत लिया इतने को और जीते हैं, इतना कर दिया इतने को और करें। ये क्या है? बंधन है। आप कुछ कर नहीं सकते, कुछ मिटा नहीं सकते, सब कुछ तय है एक फार्मूले के अनुसार। कौन सा किया है? ब्रह्म। सब अपने अपने कर्मों को भोग रहे हैं, भोगने दीजिए, कोशिश मत करिए बिगाड़ने की। तो आज का व्याख्यान हम यहीं समाप्त करेंगे, क्योंकि जो गूढ़ प्रश्न है उनके उत्तर भी गूढ़ होंगे, आप देखेंगे बड़ा मजा आ जाएगा नेक्स्ट व्याख्यान में। तो प्रविश नगर की जय सब काजा, हृदय राखी कौशलपुर राजा, गरल सुधारि करे मिटाई, गोपद सिंधु अनल शीतलाई, गर्म सुमेर रेणु समताही, राम कृपा कर चितवा जाही। जय श्री राम। श्लोक में ही तो कह दिया मैंने, क्या जब भगवान हृदय में आ जाते हैं तो क्या क्या होता है? शत्रु मित्र बन जाता है, अग्नि अमृत की वर्षा करने लगती है, हम्म? विचित्र चीजें होती हैं। तो अब कोई प्रश्न हो तो पूछिए यहाँ तक।
हाँ जी।
ध्यान रखिए, जड़ चेतन की ग्रंथि हर इंद्रिय में है। पांच स्थूल चत, पांच तन्मात्राएं, पांच कर्मेंद्रियां, पांच ज्ञानेंद्रियां, मनचित बुद्धि अहंकार, सब जगह जड़ चेतन है, सब जगह।
इसलिए इन सबको पार करते करते जब चित्त में जाओगे, उसमें जो संस्कार बैठे हैं, वही जड़ है, उनको जला दो। वो जलते हैं कैसे? भगवान के भजन से, भगवान के कीर्तन से, भगवान के मनन से, भगवान के ध्यान से, भगवान के भक्तों के बीच में रहने से, सत्संग सुनने से वो जड़ जो है खत्म होते रहते हैं। एकमात्र उपाय यही है, और कोई उपाय नहीं है। न वो तप से जाएगा, हाँ, न यज्ञ से जाएगा, न वेदों के अध्ययन से जाएगा, न उपनिषदों के अध्ययन से जाएगा। वो केवल जाएगा तो भगवान की करुणा से, भगवान की कृपा से। और भगवान की करुणा और कृपा तब होगी जब भगवान के पास रहोगे। दूर रहोगे तो कहाँ से होगी? इसलिए हम लोगों का समय आ गया है क्या? 24 घंटे या तो भगवान की कथा पढ़ें, भगवान की कथा सुने, या भगवान की कथा का स्मरण करें, उसमें आनंद लें। इससे क्या होगा? विषय वासना से मन हट जाएगा। विषय वासना से मन हटने से क्या होगा? संस्कार जलने लगेंगे। क्या हुआ? आज आज तो मैडम नहीं आई है।
आज वो कहीं बिज़ी हो गई है।
हैं?
आज कहीं और बिज़ी है वो, आ नहीं पाई।
हाँ। और किसी को कुछ पूछना है?
नहीं सर, अभी तो
है?
किसी का कोई प्रश्न हो तो पूछ सकते हैं।
हम्म।
नहीं सर, किसी का तो प्रश्न नहीं है, नहीं है।
है? नहीं है। चलिए फिर
राइट।
आप सबको दंडवत प्रणाम।